नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? बहुत लंबे समय बाद YouTube पर वापसी हुई है। कुछ वजह थी, अब वो क्या वजह थी यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं है। बस अब कोशिश यही रहेगी कि वापस आया हूँ तो हमेशा ऐसे ही YouTube पर बना रहूँ और लगातार आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ कंटेंट YouTube पर लाता रहूँ। आज जो हमारा टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहा है अभी कुछ दिनों में, Genetically Modified Mustard. क्यों रहा है भाई ये न्यूज़ में हर जगह इसके चर्चे क्यों हैं? क्योंकि काफ़ी लंबे समय से इस Genetically Modified Mustard पर रोक लगी हुई थी, जो कि अब हट चुकी है और कुछ समय बाद इसको कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए भी अलाउ कर दिया जाएगा। काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन पहले से ही आप लोगों के पास है, लेकिन मैं वो इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं जो मोस्टली बच्चे नहीं जानते। और वो इंफॉर्मेशन क्या है कि सर ये Genetically Modified Mustard बना कैसे और काम कैसे करता है। और बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो पहले से आपको पता है, जैसे कि भाई इसकी सबसे पहली वैरायटी कौन सी थी, फर्स्ट वैरायटी जो इसकी बनी हुई है और अभी भी वही है, वो है डी एम एच इलेवन। पूरा नाम क्या है इसका? धरा मस्टर्ड हाइब्रिड। और ये हम कह सकते हैं कि भाई फर्स्ट एडिबल, हमारे इंडिया की सबसे पहली एडिबल क्रॉप है जेनेटिकली मॉडिफाइड में। और दूसरी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, क्योंकि इंडिया की first genetically modified crop, first G M crop जो अपनी इंडिया के अंदर है वो है बीटी कॉटन। ये बात भी हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन चूंकि बीटी कॉटन को खाया नहीं जाता इसलिए ये जो बीटी कॉटन है वो कैसी है? नॉन एडिबल है। तो एडिबल में कौन सी हो गई भाई? एडिबल में सबसे पहली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप हो गई आपकी मस्टर्ड, Genetically Modified Mustard. अब आते हैं काम की बात पर कि भाई ये कैसे बनी और ये कैसे काम करती है वो देखते हैं। देखो, हम सभी जानते हैं कि भाई जो मस्टर्ड है वो एक सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है। कैसी क्रॉप है भाई? Self pollinated crop. इसके जो फ्लावर है ना, उसके फ्लावर में मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों पाए जाते हैं। मेल और फीमेल दोनों पाए जाते हैं। मतलब इसका जो फ्लावर है वो कैसा है? बायसेक्सुअल है। अब सबको पता है कि भाई यहाँ पर जब भी कोई नई वैरायटी बनानी है तो उसके लिए हाइब्रिडाइजेशन करवाना पड़ेगा। कोई भी दो पेरेंट चुनने पड़ेंगे, उन दो पेरेंट के बीच में क्रॉसिंग करवानी पड़ेगी, हाइब्रिडाइजेशन करवाना पड़ेगा, उसके बाद हाइब्रिड बनेगा, फिर उस हाइब्रिड में सिलेक्शन होंगे F one, F two, F three, जो भी प्रोसेस रही होगी वो प्रोसेस की जाएगी और फाइनली एक वैरायटी बन करके तैयार होगी। यहाँ पर भी वही हुआ, यहाँ पर भी वही दो वैरायटी थी। मान लीजिए एक वैरायटी है ए और दूसरी वैरायटी है बी।
अब वो कौन कौन सी बताएंगे, एक वैरायटी तो इसमें से है बरुणा और एक यूरोपियन वैरायटी है, उनके बीच में क्रॉस कराया गया है। चाहो तो लिख लो, एक वैरायटी इसमें से कौन सी है बरुणा, और एक यूरोपियन वैरायटी है, इनका यूज किया गया था इस डी एम एच इलेवन को डेवलप करने के लिए, धरा मस्टर्ड को सॉरी धरा मस्टर्ड हाइब्रिड इलेवन को डेवलप करने के लिए, Genetically Modified Mustard को डेवलप करने के लिए इन दोनों वैरायटी का इस्तेमाल किया गया था। तो वो छोड़ो, अपन तो ए और बी मान के चलते हैं कि भाई दो वैरायटी है अपने पास, एक है ए और दूसरी है बी। हमें इनको क्रॉस करवाना है और क्रॉस करा करके बनाना है क्या, Genetically Modified Mustard. अब Genetically Modified Mustard बनाना है। अब जेनेटिकली मॉडिफाइड तो हम तब कहेंगे ना जब बाहर से जीन लाया जाए। अब यहां पर तो भाई हम लोगों ने क्रॉस करा दिया, क्रॉस करा करके जेनेटिकली मॉडिफाइड कैसे हो गया वो? जेनेटिकली मॉडिफाइड तो तभी कहा जाएगा, इसको आप लोग transgenic mustard भी कह सकते हैं। transgenic mustard ये तभी कहा जाएगा जब जीन बाहर से आया हो, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म का जीन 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 इसके अंदर इनकॉर्पोरेट किया गया हो, तभी इसको जेनेटिकली मॉडिफाइड या ट्रांसजेनिक कहा जाएगा। तो वो जीन कहाँ से आया, वो सारी चीज़ें हैं। तो पहले तो ये देखो भाई, एक प्लांट है ए और दूसरा प्लांट है बी, <coughs> इनके बीच में हमको करवाना है क्रॉस। अब मैंने क्या कहा कि भाई ये एक सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है और इनके जो फ्लावर है उसके अंदर मेल और फीमेल दोनों पाए जाते हैं। तो दिक्कत क्या है सर? दिक्कत है, देखो ये बना दिया मैंने एक बाइसेक्सुअल फ्लावर। आप सबको पता है ये है इसका फीमेल पार्ट और ये है इसका मेल पार्ट। मेल पार्ट में भी अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है एंथर, और फीमेल पार्ट में सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सबसे ऊपर पाया जाता है स्टिग्मा, और सेंटर में पाया जाता है स्टाइल, और ये लास्ट में है ओवरी। ये सब बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी जानते हैं। तो इसके अंदर मेल और फीमेल दोनों पार्ट है। तो ये मान लीजिए कौन सा है भाई, ए प्लांट का फ्लावर है। दूसरा अपना जो प्लांट कौन सा था, बी था, इसका भी भाई बाइसेक्सुअल ही होगा, मस्टर्ड तो जे भी है। ये लो भाई, ये रहा इसका फ्लावर, ये भी बाइसेक्सुअल है। हमें कराना है इनके बीच में क्रॉसिंग। अब क्रॉस कराओगे तो किसी एक को मेल मानना पड़ेगा, किसी एक को फीमेल मानना पड़ेगा। मान लेते हैं भाई ये है मेल अपना, ठीक है, और ये मान लिया, मान लीजिए हमने फीमेल, एक को मेल मान लिया, एक को फीमेल मान लिया। अब जिसको मेल माना है उसमें से तो बड़ा सिंपल है भाई, इसमें हमें सिर्फ इस पार्ट से मतलब है। जिस प्लांट को हमने मेल समझा है उसमें से हमें सिर्फ मेल पार्ट से मतलब है, क्योंकि ये जो एंथर वाला पार्ट है ये बनाएगा पॉलन, हमें बस इससे पॉलन चाहिए, बाकी का इसके फीमेल पार्ट से हमें कोई लेना देना नहीं। और जिसको हमने फीमेल माना है उस फीमेल में हमें मतलब है उसके फीमेल पार्ट से। लेकिन यहां सबसे बड़ी समस्या है इसके अंदर मौजूद मेल पार्ट। ध्यान से सुनना, यहां पर हमें सिर्फ मतलब है मेल पार्ट से, क्योंकि हमें पॉलन चाहिए, उसके फीमेल पार्ट से हमें कोई लेना देना ही नहीं है। यहां पर हमें मतलब है इसके फीमेल पार्ट से, ये रहा इसका फीमेल पार्ट। लेकिन दिक्कत यह है कि यहां पर मेल पार्ट भी प्रेजेंट है, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं इग्नोर किया जा सकता भाई? क्रॉसिंग कब कहलाएगी? जब इस पॉलन ग्रेन को आप इसके स्टिग्मा पर ले आओगे, जब इस ए प्लांट के पॉलन ग्रेन को बी प्लांट के स्टिग्मा पर ले आओगे और वो पॉलन ग्रेन इसकी ओवरी में बैठे ओव्यूल के साथ फर्टिलाइज कर जाएगा, उसके बाद जो सीड बनेगा वो होगा एफ वन, वो होगा हाइब्रिड। लेकिन दिक्कत यह है कि इसके पास खुद का भी मेल है, जिसको हमने फीमेल माना है उसके पास खुद का मेल भी है और ये मेल भी फंक्शनल है, ये भी पॉलन बनाएगा। और हो सकता है आपके इधर पॉलन ले जाने से पहले ये पॉलन ही यहाँ आ गया और ये वाला पॉलन ही यहाँ आ जाएगा, तो ये अपने ही ओव्यूल को फर्टिलाइज कर देगा। तो उससे क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर सेल्फ फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और जब सेल्फ फर्टिलाइजेशन होगा और फिर जो सीड बनेगा वो हाइब्रिड थोड़ी ना होगा, वो जो सीड बन के तैयार होगा वो तो बी प्लांट का ही होगा। हाइब्रिड सीड तो कब कहलाएगा? जब इसका पॉलन हो और उसकी ओवरी हो, यहां से जो सीड बनेगा ना वो सीड आपका हाइब्रिड होगा, वो आपका एफ वन होगा। और जब ये सेल्फिंग यहां पर हो जाएगी, क्योंकि इसके पास खुद का भी मेल है, वो भी पॉलन बनाएगा और वो पॉलन बनाएगा तो भाई सीधी सी बात है वो भी फर्टिलाइजेशन करेगा और वो कर देगा, तो सीड जो बनेगा वो एफ वन थोड़ी ना होगा, वो तो सेल्फ सीड होगा, बी प्लांट का ही सीड होगा। तो सबसे बड़ी समस्या बस यही है किसी भी क्रॉसिंग में, ये सिर्फ मस्टर्ड की बात नहीं हो रही है, किसी भी सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप में चले जाओ जहां पर हाइब्रिडाइजेशन करना हो, वहां पर सबसे बड़ी समस्या बस यही आती है कि जिसको हम फीमेल मानते हैं उसके अंदर मौजूद जो मेल है वो सबसे बड़ी समस्या है। अब बच्चे कहेंगे सर समस्या क्या है, एक काम करते हैं इसको हटा देते हैं। चलो भाई हटा दो, और यही किया जाता है। जिसको हमने फीमेल माना है उस फीमेल में से जो मेल है, जो दिक्कत दे रहा है, जो पॉलन बना रहा है, पॉलन बनाने से पहले ही उसको रिमूव कर दो। रिमूवल ऑफ मेल पार्ट, हमने मेल पार्ट हटा दिया। इस प्रोसेस को कहते हैं इमेस्कुलेशन। क्या कहा जाता है भाई इस प्रोसेस को? इमेस्कुलेशन कहा जाता है। ये बस कहा जाता है, लिखने से इतना आसान नहीं है, बहुत डिफिकल्ट जॉब है भाई। किसी भी हाइब्रिडाइजेशन के अंदर अगर सबसे ज़्यादा परेशानी का काम है तो वो यही है इमेस्कुलेशन, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी होना बहुत ज़रूरी है। जितनी ज़्यादा इसकी एक्यूरेसी होगी उतने ही ज़्यादा चांस होंगे एफ वन बनने के। मान लीजिए कि भाई इसके अंदर छः एंथर है, मान के चलिए कि इस फ्लावर के अंदर टोटल छः एंथर है, छः में से अगर एक एंथर भी रह गया, पांच हटा दिए, एक एंथर भी अगर गलती से रह गया तो वो अपने मेल जो है अपने पॉलन बनाएगा और वो पॉलन सेल्फ फर्टिलाइज कर देगा, और वहां पर जो सीड बन के तैयार होगा आप सोचोगे कि एफ वन बना है, लेकिन वो एफ वन नहीं, वो तो सेल्फ ही बन जाएगा। तो यहाँ पर एक्यूरेसी होना बहुत ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़रूरी है। एक्यूरेसी का ही सारा काम है। जितनी ज़्यादा एक्यूरेट इमेस्कुलेशन होगा उतना ही ज़्यादा सक्सेसफुल आपका हाइब्रिडाइजेशन कहलाएगा। तो इस पहले तो इस इमेस्कुलेशन को यहाँ से हटाओ, ये इमेस्कुलेशन करना ही ना पड़े। कुछ ऐसा सिस्टम बनाया जा सकता है क्या? बिल्कुल बनाया जा सकता है। <coughs> और वो सिस्टम बना दिया था किसी और ने बहुत पहले ही। एक कंपनी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बायर, बायर क्रॉप साइंस, सुना है ये कंपनी का नाम। इन्होंने एक टेक्नोलॉजी डेवलप की है और उस टेक्नोलॉजी का इन्होंने पेटेंट भी ले रखा है। कैसी टेक्नोलॉजी है भाई? पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है। और वो टेक्नोलॉजी का नाम क्या है? बर बर्नीस बस्तर टेक्नोलॉजी। ये टेक्नोलॉजी है और ये वही टेक्नोलॉजी है जिसका इस्तेमाल करके Genetically Modified Mustard बनाया गया इंडिया के अंदर। और इसका पेटेंट किसके पास है? बायर क्रॉप साइंस के पास है, जो कि इंडिया की कंपनी नहीं है, इंडिजीनस नहीं है। हो सकता है आगे चल के ये अपना क्लेम कर दे, अपने इंडिया के फार्मर्स के ऊपर या यहाँ की कंपनियों के ऊपर क्लेम भी कर सकती है ये, वो फ्यूचर की बात है, उस पर चर्चा नहीं करनी। तो ये एक टेक्नोलॉजी है, इस टेक्नोलॉजी के अंदर क्या है वो सारी चीज़ों को समझेंगे। तो पहले तो अपन इंडिया में ही चले ना कि भाई हमारे इंडिया के अंदर क्या हुआ, क्या हमने ऐसा कोई सिस्टम बनाया जिसकी वजह से हमें वो इमेस्कुलेशन ना करना पड़े। दिल्ली यूनिवर्सिटी में इसका यूज़ किया गया। दिल्ली यूनिवर्सिटी दिल्ली यूनिवर्सिटी में सेंटर है, मतलब डिपार्टमेंट है, centre for genetic manipulation, centre for genetic manipulation in crop plant. इस सेंटर के अंदर, ये सेंटर कहां पर है भाई? दिल्ली यूनिवर्सिटी में। और यहां पर इस पूरे कामकाज को कौन देख रहे थे? यहाँ के वाइस चांसलर, जो कि अब नहीं है, अब बदल चुके हैं, यानी कि फॉर्मर वाइस चांसलर जिनका नाम है Deepak pental. ठीक है, आप चाहें तो उनको गूगल कर लेना, आसानी से इनके बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है। तो Deepak pental अकेले नहीं थे, इनके साथ इनकी टीम भी थी, his team. ठीक है, जेनेटिक्स डिपार्टमेंट के थे ये, जेनेटिक्स डिपार्टमेंट में प्रोफेसर भी थे और दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी थे। इन्होंने उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक ऐसा सिस्टम डेवलप कर लिया जिसके अंदर इमेस्कुलेशन करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। क्या सिस्टम डेवलप इन्होंने किया? वो जो टेक्नोलॉजी थी ना जिसके अंदर तीन चीजें लिखी थी मैंने, बर, बर्नीस और बस्तर। ये क्या चीज है भाई? ये जो तीनों चीजें आप देख रहे हो ना, बर, बर्नीस और बस्तर, ये है जीन। और ये जीन प्लांट के अंदर नहीं पाए जाते, ये जीन पाए जाते हैं एक बैक्टीरिया से, जो बैक्टीरिया सॉइल के अंदर पाया जाता है। एक सॉइल बैक्टीरिया है, नाम है Bacillus amyloliquefaciens, Bacillus amyloliquefaciens, spelling spelling में थोड़ा सा देख लेना। तो बैसिलस अमाइलोलिक्यूफेशियन, इन बैक्टीरिया से ही ये तीनों जीन जो है वो आइसोलेट किए गए हैं और वो टेक्नोलॉजी डेवलप की है बायर क्रॉप साइंस ने। इसी तीनों जीन का इस्तेमाल किया है, इसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है दिल्ली यूनिवर्सिटी में।
Deepak pental और उनकी टीम ने, और एक ऐसा सिस्टम डेवलप कर दिया जिससे इमेस्कुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ी, और एक नया कैरेक्टर और इंट्रोड्यूस कर दिया। <coughs> वो कैरेक्टर क्या था आप सबको पता है कि भाई Genetically Modified Mustard, हमें इसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है, क्योंकि इसकी जो यील्ड है वो बहुत ज़्यादा है। जो इसका एक्सपेरिमेंट हुआ है, जो इसकी ट्रायल हुई है आपकी directorate of mustard research Bharatpur में, वहां पर बताया गया कि भाई सत्ताईस परसेंट ज़्यादा यील्ड दे रहा है ये एज कंपेयर टू बरुणा, जो इसकी पेरेंट है बरुणा, बरुणा वैरायटी से सत्ताईस परसेंट, और वहां की जो चेक वैरायटीज हैं उन चेक वैरायटीज के कंपैरिजन में देखा जाए तो लगभग सैंतीस परसेंट ज़्यादा यील्ड दे रहा है Genetically Modified Mustard. ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो Genetically Modified Mustard है ये है हर्बिसाइड टॉलरेंट। कैसा है भाई? Herbicide tolerant. और कौन से हर्बिसाइड के लिए टॉलरेंट है? Non selective herbicide. Non selective herbicide. सबसे कमाल की बात बस यही है, एक ऐसा हर्बिसाइड जो किसी भी प्रकार के वेजिटेशन को किल कर देता है उसको नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड कहते हैं। ये बात बताने की जरूरत नहीं है। अगर कोई हर्बिसाइड कैसा है, नॉन सेलेक्टिव है, तो नॉन सेलेक्टिव का मतलब होता है kill any type of vegetation, किसी भी प्रकार का। भाई नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड को आप जैसे मान लीजिए ये आपका फील्ड हो गया, इस फील्ड के अंदर ये आपकी क्रॉप हो गई, ठीक है, इस क्रॉप के साथ में हमने खरपतवार भी लगा दिए कि ये भाई खरपतवार हो गए। अगर आपने यहाँ पर ये नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड स्प्रे कर दिया या डाल दिया तो ये खरपतवार को तो मारेगा ही मारेगा, साथ में आपकी क्रॉप को भी मार देगा। किसी भी प्रकार की वेजिटेशन हो, किसी भी प्रकार का प्लांट हो, ये सबको किल कर देते हैं। नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड वो होते हैं। अब हमने क्या कर लिया भाई, ऐसा मस्टर्ड बना लिया, Genetically Modified Mustard बना लिया, जो कि इसी के लिए कैसा है, टॉलरेंट है या फिर हम कहें रेजिस्टेंट है। यानी कि इस फील्ड के अंदर मान लीजिए ये जो क्रॉप है वो है हमारी मस्टर्ड। अब आपको अलग अलग तरह के ब्रॉड लीफ के लिए, नैरो लीफ के लिए, इस तरह के एनुअल के लिए, बाइनल बीड के लिए अलग अलग हर्बिसाइड इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करो यहाँ पर भाई एक नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है वो डाल दो। अच्छा, इसके अंदर जो मैंने बताया थे तीन जीन, बर जीन, बर्नीस और बस्तर, इसमें से इस पहले वाले जीन के ऊपर देखो जरा, बर जीन, <coughs> ये रहा वो पहला जीन बर जीन। यही है वो जीन जो डेवलप करता है टॉलरेंस और resistance against the herbicide, non selective herbicide. और वो नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड भी कौन सा है? वो नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है बस्ता। गूगल पर सर्च कर लेना बस्ता, ये भी बायर कंपनी का ही है भाई। सीधी सी बात है, टेक्नोलॉजी भी तो उन्होंने डेवलप की है, एक्सपेरिमेंट भी उनका ही रहेगा और हर्बिसाइड भी उन्हीं का है, बस्ता। ये बस्ता तो क्या है भाई, ट्रेड नेम है, व्यापारिक नेम है।
अगर मैं यहाँ पर केमिकल नेम की बात करूँ तो वो है आपका ग्लूफ ग्लूफोसाइनोलेट, ग्लूफोसाइनोलेट ऐसा ही कुछ नाम है, ग्लूफोसाइनोलेट। ये आपका नॉन सिलेक्टिव हर्बिसाइड है। तो भाई हमने Genetically Modified Mustard बना लिया जो कि हर्बिसाइड के लिए टॉलरेंट है। हमने अपनी फसल उगाई और उस फसल में बस खाली ये वाला बस्ता नाम का जो हर्बिसाइड आता है नॉन सिलेक्टिव वो डाल दिया, बस क्या होगा, केवल अपनी मस्टर्ड रह जाएगी, बाकी के सभी प्रकार के प्लांट मर जाएंगे। यानी कि मस्टर्ड के लिए कंपटीशन पूरी तरह से खत्म, पूरा न्यूट्रिएंट मस्टर्ड का, पूरी लाइट मस्टर्ड की, पूरा पानी मस्टर्ड का, बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। यही तो बाकी और चीज़ों में होता है भाई। बीटी आपका <coughs> सॉरी जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन भी तो यही कंसेप्ट पर है। तो यहाँ पर बर जीन का हमने इस्तेमाल कर लिया और इसकी यील्ड बढ़ा दी, इसलिए Genetically Modified Mustard की डिमांड थोड़ी सी अब बढ़ेगी क्योंकि इसका इंप्रूवमेंट तो अच्छा खासा है। अब हम बात करते हैं वो दो जीन और रह गए, एक है बर्नीस और एक है बस्तर। यही है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जीन और यही वो दो जीन हैं जो एक ऐसा सिस्टम डेवलप करते हैं जहां पर इमेस्कुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती। देखो क्या बताया तभी मैंने अभी कि भाई ए प्लांट है और बी प्लांट है। ये ए प्लांट जिसको हमने मेल मान लिया है, तो इसमें से सिंपल हमको सिर्फ इसका मेल पार्ट चाहिए, यानी इसमें से हमें सिर्फ और सिर्फ इसके पॉलन चाहिए। ठीक है, जो बी प्लांट है इस बी प्लांट में हमने माना है इसको फीमेल, और इसमें हम चाहते हैं कि भाई इसका जो मेल पार्ट है उसको हटा दिया जाए, हम चाहते हैं कि भाई इसका इमेस्कुलेशन हो जाए। अब चूंकि हमने सिस्टम ही ऐसा डेवलप कर लिया है कि हमें इस इमेस्कुलेशन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने क्या किया भाई, बायोटेक्नोलॉजी की मदद से यहां इसके अंदर जीन इनकॉर्पोरेट कर दिए, और वो जीन कौन सा इनकॉर्पोरेट किया, बर्नीस जीन। कौन सा जीन इनकॉर्पोरेट किया, बर्नीस जीन। बायोटेक्नोलॉजी में एक ब्रांच है जेनेटिक इंजीनियरिंग, उसकी मदद से हमने यहाँ पर इस प्लांट के अंदर जिसको हमने फीमेल माना है, ध्यान से सुनना, जिसको हमने फीमेल माना है उस फीमेल प्लांट के अंदर हमने ये जीन बर्नीस जीन डाल दिया। अब ये बर्नीस जीन क्या कर लेगा भाई, ध्यान से सुनो कि भाई ये जो बर्नीस जीन है ना, ये स्पेशली एक्सप्रेस करता है खुद को टेपिटम सेल के अंदर। अब एक नई चीज जुड़ गई, expressed only in tapetum cell. Tapetum cell के अंदर, ये ओनली शब्द हटा देते हैं, ये एक्सप्रेस्ड करता है मेनली इन टेपिटल सेल। अब आप कहोगे सर टेपिटम सेल ये क्या नई चीज है, इसके लिए थोड़ा सा इसको देखो भाई, ये जो क्या है एंथर है, अगर किसी ने डिटेल में पढ़ा हो एंथर, इस एंथर के अंदर क्या बनते हैं भाई? पॉलन बनते हैं, ठीक है। इसी एंथर के अंदर एक और सेल पाए जाते हैं जिसको हम कहते हैं टेपिटम सेल। ये टेपिटम सेल क्या करते हैं? इस पॉलन को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं, जिससे इस पॉलन ग्रेन का डेवलपमेंट होता है और ये पॉलन ग्रेन अच्छे से बन पाता है। न्यूट्रिएंट कौन देता है? टेपिटम सेल, ठीक है। इसी टेपिटम सेल के अंदर एक जीन पाया जाता है, उस जीन का नाम है टी ए ट्वेंटी नाइन, ठीक है। और ये वही जीन है, एक तरह से अपन कह सकते हैं ये टी ए ट्वेंटी नाइन एक प्रकार का प्रमोटर जीन हो गया। ये प्रमोटर जीन इसको एक्सप्रेस करता है, बर्नीस जीन को। हमने बर्नीस जीन इस प्लांट के अंदर डाल दिया। अब बर्नीस जीन पूरे प्लांट के सेल में फैला हुआ है, लेकिन एक्सप्रेस कहाँ होगा? सिर्फ और सिर्फ टेपिटम सेल में, क्योंकि टेपिटम सेल के अंदर पाया जाता है T A twenty nine gene. Most important है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं भाई, ये नेट लेवल का बता रहा हूं मैं आपको, आई सी आर नेट में क्वेश्चन आ चुका है। तो T A twenty nine gene इस टेपिटम सेल के अंदर पाए जाते हैं और ये T A twenty nine gene इस बर्नीस जीन को एक्सप्रेस कराने में मदद करते हैं, इसलिए इस प्रकार का ये प्रमोटर जीन हो गया। तो ये बर्नीस जीन को एक्सप्रेस कराते हैं। अब बर्नीस जीन जब एक्सप्रेस होगा तो ये क्या करेगा? ये एक एंजाइम बनाएगा। उस एंजाइम का नाम क्या है? R N ase enzyme. अब ये आरएनएज एंजाइम क्या करेगा? ये टेपिटम सेल के सभी आर एन ए को डिग्रेड कर देगा, यानी कि ये टेपिटम सेल यहां पर हो जाएंगे डीजनरेट, टेपिटम सेल हो जाएंगे सारे खत्म। और जब टेपिटम सेल ही सारे खत्म हो जाएंगे तो इस पॉलन को न्यूट्रिएंट सप्लाई भी बंद हो जाएगी। और जब पॉलन ग्रेन को न्यूट्रिएंट सप्लाई बंद हो जाएगी तो ये पॉलन ग्रेन कैसे हो जाएंगे? नॉन फंक्शनल, इनका डेवलपमेंट ही ठीक से नहीं होगा। और जब ये पॉलन ग्रेन नॉन फंक्शनल हो गए, मतलब इस प्लांट के अंदर डेवलप हो गई क्या? स्टेरिलिटी, मेल स्टेरिलिटी। और ये मेल स्टेरिलिटी डेवलप क्यों हुई है? क्योंकि हमने यहां पर एक जीन इसके अंदर डाला है, वो जीन इसका नहीं है, वो जीन किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म का डाला है। यानी कि ये जो मेल स्टेरिलिटी डेवलप हुई है इसको कह देंगे हम लोग transgenic male sterility. बात समझ में आ गई? क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं कि भाई Genetically Modified Mustard <coughs> के <coughs> बनाने में कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, तो वो टेक्नोलॉजी है मेल स्टेरिलिटी। मेल स्टेरिलिटी में भी अगर डिटेल में कोई पूछ ले कि मेल स्टेरिलिटी भी कौन सी वाली, तो वो transgenic male sterility. और transgenic male sterility में भी कोई डिटेल में पूछ ले कि भाई इसमें भी कौन सी टेक्नोलॉजी, तो वो ये रही बर, बर्नीस और बस्तर टेक्नोलॉजी। बात समझ में आ गई? तो हमने बर जीन वो देख लिया है, वो रेजिस्टेंस बढ़ाता है हर्बिसाइड के लिए, जिससे यील्ड बढ़ेगी अपनी। दूसरा अपना बर्नीस जीन देख लिया हमने, ये क्या करता है भाई? इस टेपिटम सेल को ही खत्म कर देता है। टेपिटम सेल जब खत्म हो जाएगा तो वो न्यूट्रिएंट देना बंद कर देगा पॉलन ग्रेन को, पॉलन ग्रेन डेवलप ही नहीं हो पाएंगे, यानी पॉलन ग्रेन नॉन फंक्शनल बनेंगे, यानी उस प्लांट में मेल स्टेरिलिटी डेवलप हो जाएगी। और चूंकि ये मेल स्टेरिलिटी डेवलप हुई है एक ऐसे जीन से जो बाहर से इनकॉर्पोरेट किया गया है, ट्रांसजेनिक जीन है, इसलिए इस मेल स्टेरिलिटी को transgenic male sterility नाम दे दिया गया। अब एक और जीन है, अच्छा <coughs> जो लोग पहली बार सुन रहे होंगे उनको तो अभी ये ये भी सर से ऊपर जा रहा होगा, <laughs> लेकिन जिन लोगों ने पहली एक दो बार पढ़ रखा है तो उन लोगों के दिमाग में एक बात आएगी, वो कह सकते हैं कि सर ये जीन तो रहा ए, सॉरी ये प्लांट था अपना ए, ये प्लांट था अपना बी। आपने कहा कि भाई हमने इसके अंदर बर्नीस जीन डाल दिया, हमने इसके अंदर क्या कर दिया, बर्नीस जीन डाल दिया, और बर्नीस जीन डालने की वजह से इसके अंदर डेवलप हो गई transgenic male sterility. Transgenic male sterility जो है वो इसके अंदर डेवलप हो गई। यानी कि अब सिर्फ ये क्या कहलाएगा, सिर्फ और सिर्फ फीमेल कहलाएगा, क्योंकि मेल तो इसके अंदर बेकार ही हो गया। इसका हमने क्रॉस करा दिया तो यहाँ पर बन गया भाई ये एफ वन हाइब्रिड। अब कुछ बच्चे यहाँ पर कहेंगे, समझदार बच्चे जो लॉजिक लगा सकते हैं वो कहेंगे सर ये जो एफ वन हाइब्रिड बना है, अब चूंकि ये फीमेल प्लांट है, इसके अंदर बर्नीस जीन है हमने डाल रखा है, तो ये जो एफ वन हाइब्रिड बनेगा इस एफ वन हाइब्रिड के अंदर भी तो बर्नीस जीन आ जाएगा, बर्नीस जीन तो इसके अंदर भी आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एफ वन हाइब्रिड भी कैसा होगा, मेल स्टेराइल होगा। और अगर ये मेल स्टेराइल हुआ तो वैरायटी कैसे बनी फिर, बात तो यही खत्म हो गई। तो इसके लिए वो तीसरा जीन है ना, बस्तर जीन, ये भी तो देख लो, अभी तो ये इक्का है भाई, ये हमने बचा के रखा था। तो बस्तर जीन यहाँ पर काम आता है। अब बस्तर जीन क्या करता है भाई, ये रिड्यूस कर देता है किसकी एक्टिविटी को या किसके एक्सप्रेशन को, बर्नीस जीन के एक्सप्रेशन को। बर्नीस जीन के एक्सप्रेशन को ये या उसकी एक्टिविटी को ये कम करता है बस्तर जीन। तो हमने क्या किया कि ये बस्तर जीन जो है ना वो इस ए के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दिया जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से। इस ए के अंदर हमने बस्तर जीन डाल दिया, तो इस एफ वन हाइब्रिड के अंदर बर्नीस जीन तो यहां से आ गया और इस एफ वन हाइब्रिड के अंदर ये बस्तर जीन भी रहेगा। ये रहा भाई बस्तर जीन, यानी कि यहां पर बस्तर और बर्नीस इस एफ वन हाइब्रिड के अंदर ये दोनों जीन प्रेजेंट होंगे, बस्तर एंड बर्नीस, इन दोनों का बन जाएगा कॉम्प्लेक्स। तो बस्तर बर्नीस कॉम्प्लेक्स बनेगा। जब ये दोनों एक साथ रहेंगे तो बर्नीस जीन एक्सप्रेस होगा तो बस्तर जीन उसको कम कर देगा। इसका मतलब ये एफ वन हाइब्रिड कैसा होगा, एकदम पूरी तरह से फर्टाइल। ये एफ वन हाइब्रिड पूरी तरह से फर्टाइल होगा। बात समझ में आ गई। <coughs> ये है वो टेक्नोलॉजी, बर बस्तर बर्नीस टेक्नोलॉजी। तीन प्रकार के जीन थे, वो तीनों प्रकार के जीन सॉइल बैक्टीरियम से हमने लिए और तीनों जीनों का क्या काम था, किस तरह से वो काम करते हैं, वो सारी चीज़ें भी हमने देख ली। तो ऐसे काम करता है Genetically Modified Mustard, <laughs> कि कैसे ये हर्बिसाइड के लिए टॉलरेंट है, कैसे इसकी यील्ड ज़्यादा मिलती है, कैसे इसके अंदर transgenic male sterility develop हुई और कैसे वो transgenic male sterility सिर्फ उसी पेरेंट तक रही, आगे नहीं बढ़ी। आगे बढ़ने से किसने रोक दिया, इस बस्तर जीन ने रोक दिया। <coughs> Okay, thank you.